hello dear friends, आप देख रहे हैं allstudyeasily चैनल। आज हम बच्चों को पढ़ाएंगे नाइन्थ क्लास का जो क्वेश्चन है मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, ये आता है। देखिए हमारा आज का क्वेश्चन है, स्विमिंग पूल में गोताखोर पानी काट पाता है, इसलिए इससे पदार्थ का कौन सा गुण प्रेषित होता है। ठीक है, तो देखिए इसका आंसर है, देखिए जो स्विमिंग पूल है, स्विमिंग पूल में कौन सा पदार्थ भरा होता है? जल। ठीक है, और जल कैसा होता है? द्रव्य होता है। ठीक है, मतलब कि लिक्विड फॉर्म में होता है जल, बहने का गुण पाया जाता है ना। देखिए अब जो द्रव है, द्रव के बीच में क्या है, कर्णों के बीच में रिक्त स्थान होता है। द्रव के कर्णों के बीच में क्या होता है? रिक्त स्थान। रिक्त स्थान मतलब कि स्पेस होता है। ठीक है, ये देखिए, ये देख, जो द्रव है, द्रव के कण क्या है, बहुत दूर दूर होते हैं, मतलब थोड़े ज़्यादा, बहुत ज़्यादा दूर भी नहीं। ठीक है, अब उनमें अंतराणुक बल होता है। ओके, उनमें क्या होता है? अंतराणुक बल होता है। देखिए जो पदार्थ होता है, पदार्थ की कितने तीन अवस्थाएं होती हैं, ठोस, द्रव, गैस। तो देखिए ठोस के पद क्या, प, ठोस के पदार्थ क्या, सॉरी, ठोस के कण क्या है, बहुत पास पास होते हैं। ठीक है, तो ठोस से गुजरना तो बहुत ज़्यादा मुश्किल है। और यहाँ पे है द्रव, द्रव में क्या होता है, पानी यानी कि जल। तो जल के कण क्या है, थोड़े दूर दूर होते हैं, जिससे क्या है, गोताखोर हर आराम से उसको क्या है, साइड कर पाता है पानी को, जिससे वो आगे बढ़ जाए। और गैस, हमारे वातावरण में कितनी सारी गैसें हैं, उससे तो निकलना बहुत ज़्यादा मुश्किल है, वो सॉरी मुमकिन है। देखिए हम पैदल चल रहे हैं सड़क पे, कहीं पे भी हम जा रहे हैं तो गैस है ना हमारे आसपास, तो इससे आराम से गुजरा जा सकता है। द्रव से थोड़ा प्रॉब्लम होती है, द्रव से भी गुजर, लेकिन ठोस से आप नहीं गुजर सकते ना आगे। तो देखिए इससे कौन सा गुण प्रेषित होता है, अब हम इसका गुण जानेंगे। इससे होता है संपीड़ता, संपीड़ता, संपीड़ता का गुण पता चलता है। ठीक है ना, अगर आपको इसका आंसर लिखना है, अगर आपको ये समझ में आ गया है तो ठीक है, अगर आपको आंसर लिखना है तो मैं आंसर भी आपको बता देती हूँ किस तरीके से आप लिखेंगे। देखिए स्विमिंग पूल में गोताखोर पानी को काट पाता है क्योंकि पानी के कणों के बीच अंतराणुक बल कार्य करता है, जो अभी मैंने बताया आपको। ठीक है, जो कणों को एक साथ रखता है। ठीक है, अणुओं के बीच आकर्षण बल कम होता होने के कारण कोई गोताखोर पानी को काट पाता है। अभी मैंने बताया ना, ठोस है, ठोस से आप पार नहीं हो सकते। जैसे पत्थर है, क्या पत्थर को आप न, उससे पार हो जाओगे? नहीं हो पाओगे ना। लेकिन गैस है, वहाँ पे द्रव्य है, पानी है, तो पानी को साइड करके आप हाथों से तो उससे पार हो सकते हो। और वातावरण में जो गैस है आराम से चलते हैं आप, तो वो हम हमसे क्या है, टकराते हुए गैसें जाती हैं। ठीक है, वही का है। इससे अपेक्षित होता है कि पदार्थ के कणों के बीच रिक्त स्थान होता है। ठीक है, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें। और आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें और शेयर लाइक कमेंट करना भी ना भूलें। Thank you.